फिरुजबाद के कोल्ड स्टोरेज ओनर्स एसोसियेशन की एक बैठक यूनियन के अध्यक्ष दिनेश चंदर राठोर की अध्यक्षिता में नेहा अतिती ग्रह में आयूचित की गए जिसमें सिरसागंज, शिकोहबाद, टूंडला, कोटला, आधिस्थानों परिस्थित सभ अतुल यादव ने कहा कि स्टोरेज में बोली ना लगने के लिए प्रशासन के सीधे आदेश हैं आज की मीटिण पोल शोच्व स्वामियों की जिसमे की करी 80 से लेकर 100 सो तक कोल्ट स्वामियों ने भाग लिया है और मैं ठाको सुधिप सीख, सभी लोगों का सत्थिदिव सीथ करें, सभी कोल्ट स्वामियों ने जो परिस्ताब यह पास हुए, मैंने एक पंप पताब था कोल्ड में बोली नहीं लगाएगी वो सब सम्मेंटी से पास हुआ दूसरा अगर कोल्ड स्वामी कोई अपने बोली लगाता है तो इसके लिए हर सेर में कुछ लोगों को निक्त करा है कोल्ड स्वामीों को जो उन पर जुर्माना लगा सकते हैं को परवेच। च्क के रूप में एक उनको बतला एक अथोर्टी दी वही है पतला अगर otherwise सबी अच्छे लोग है और इस चीजा का एक और प्रिस्था पास हुआ है जिसमें की ये था की डूती का बंढार एक दो से अस्री रुपे प्रथकुम्तर उसको भी सब समय तरह सही पास हुआ है, तोकि और जगे भी इस से अधिक रेट हैं, यहां थोड़ा सुकावाद अपने फ्रोजवाद डिस्टिक में थोड़ा यह रेट कम रखे गए हैं, और सब चीज और इस चीज का सब कोल्ड स्वामियों को पूरा-पूरा धनवाद देत जुड़े हुए हैं, लगबग 155 कोल्ड स्वामियों हमारे जिला में संचालित हैं, तो 2023 की प्रथम बैठक, आज नेहा गैस्ट हाउस इस्टिसन रूट पर आमद्रित की गई है, इसमें कई कोलिस्टूर बालों के मुद्दे हैं, उन पर बिसे शर्चा हुई, शर्चा में इसमें कोलिस्टूर की भाड़ा जो के आलू का क्राया होता है, बोर निर्दारित हुआ है, और जो बिगत दो-तीन साल से आलू की विक्री बोली द्वारा होती थी, उसको सभी कोलिस्टूर वाले स्वामी अप्यक्शन उठा रहे हैं, और उस पर निर्ले हुआ है, कि अब कोलिस्टूर में आलू की विक्री पुरानी पद्दती जैसे होती थी, उसी तरीके से होगी, और बोली नहीं लगेगी, उसमें बोली में सभी बोपारी भाई नुक्सान उठा रहे हैं, सभी सीद्ग्रेश स्वामी भी नुक्सान उठा रहे हैं, इस दौनान बैठक में ठाकुर संदीप सिंग, राजेश गुपता, गोपाल सिंग, अरविंद सिंग, गजेंदर सिंग चंदेल, मुकुल सिंग, दयाश्चंकर गुपता आदी लोग मौजूद रहे,